हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S22 Android mobile phone में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं तो आपकी फ़ोन की जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है। तो इस problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन की मोबाइल फ़ोन से कॉल करने पर कॉल सेंड नहीं होती तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन का जो कॉलिंग का रिचार्ज कराते हैं ना उसे आपको चेक करना है, कहीं वो खत्म तो नहीं हो गया। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारा फ़ोन का कॉलिंग का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसके कारण फ़ोन की कॉल सेंड नहीं हो पाती है। और दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे में दोबारा से अच्छे से लगा के फ़ोन के अंदर दोबारा इंसर्ट कर देना है, ठीक है। इससे ही problem सॉल्व हो जाती है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना सॉफ्टवेयर को एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कई बार पता नहीं लगता है ना कि फ़ोन में अपडेट आया हुआ है। मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लग जाती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पाती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फ़ोन की जो कॉल होती है ना वो सेंड नहीं हो पाती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको अगले पेज में यहाँ पे रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पा रही है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन की ना एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर एक कनेक्शन का ऑप्शन आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे एक पेज आ जाएगा आपका ये रीसेट एपीएन सेटिंग का, इसमें आपको रीसेट पे टैप कर देना है। तो आपको यहाँ पे ना नीचे लिखा हुआ आ जाएगा APN setting reset to default, ठीक है। तो इस तो इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को भी रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन का साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा।
रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।